नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे झारखण्ड में पंचायत चुनाव की सरगर्मी जैसी समाप्त हुई, नगर निगम, नगर परिषद, नगर पंचायत चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग एक्टिव हो चुके हैं। आपको बता दें कि झारखण्ड में कई जिले ऐसे हैं जहां पे पार्षदों का कार्यकाल 2020 में ही समाप्त हो चुका है। वहीं कई जिले ऐसे हैं जहां पे पार्षदों का कार्यकाल 2023 में समाप्त होगा। इसके अलावा कई ऐसे नगर परिषद, नगर पंचायत क्षेत्र है जहां पे प्रथम बार चुनाव होना है। निर्वाचन आयोग विचार विमर्श कर रही है कि तीनों का चुनाव साथ में कराया जाए या अलग अलग कराया जाए। हालांकि जो संकेत आ रहे हैं, बरसात के बाद यानी फेस्टिवल के बाद कभी भी आदर्श आचार संहिता लागू हो सकता है और चुनाव का शंखनाद हो सकता है, यानी नवंबर या दिसंबर में चुनाव हो सकता है। तो बता दें कि अभी हम आए हुए हैं जमशेदपुर जिला। जमशेदपुर जिला में Adityapur Nagar Nigam क्षेत्र पड़ता है और वार्ड नंबर 32 में आए हुए हैं और हमारे साथ जुड़े हैं वार्ड नंबर 32 के पार्षद हैं Malti Devi. तो इनसे जानते हैं कि जनता ने इनको जब पाँच वर्षों के लिए मौका दिया, चार साढ़े चार साल का वक्त गुजर चुका है, तो अब तक इनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम हुआ, आगे की क्या रणनीति है और कुछ पॉलिटिकल सवाल जवाब भी किया जाएगा। तो पहले तो मालती जी, आपको Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
जी।
अच्छा, ये बताइए कि जनता ने जब आपको पाँच वर्षों के लिए मौका दिया तो अब तक क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम हुआ?
बहुत सारा कार्य हुआ। पहले तो आपका आवाज़ धन्यवाद और सभी को नमस्कार। काम तो बहुत हुआ। जब हम लोग बने थे 2000 में तो उस समय काम चल रहा था, अच्छी तरह चल रहा था। और मुख्यमंत्री का चुनाव हुआ था, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बने थे। तो फिर हम लोग का कार्य कुछ बंद हो गया था। फिर धीरे धीरे शुरू हुआ, कोरोना काल हुआ, लॉकडाउन हुआ और सभी काम बंद हो रहा था, लेकिन हमारा काम बंद नहीं हुआ, नहीं हुआ।
कोरोना काल की वजह से। मतलब कोरोना काल में भी काम चलते रहे।
हाँ, चलते रहा, क्योंकि हमारे लड़के विष्णुगिरी हैं और नारायण गिरी, तो ये दोनों फील्ड में बहुत काम करते हैं। और ये अपना सरायकेला ब्लॉक ये सारा चीज़ बराबर देखते रहते हैं, एकदम समाज का काम करते हैं ताकि समाज में कोई ऐसा सरकार का कार्य से वंचित न रह सके। कोरोना काल में इन्होंने जितना कोरोना ये बीमारी तो बहुत सारा ये हो गया था तो इन्होंने वैक्सीन दिलाया सबको वैक्सीन और अपना कॉल करके वैक्सीन दिलाकर जाकि किसी को कष्ट न हो और अपना ले जाना, ले आना सारा काम किए। कोरोना काल में तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा ये था काम था। उसमें कोई काम रुका नहीं। और हमको ये इच्छा है कि आदर्श वार्ड बनाए। हाँ आदर्श वार्ड बनाए और कोई ऐसा विधवा पेंशन, वृद्धा पेंशन, विकलांग, कोई ऐसा सरकार के का, कार्य से वंचित न रह सके, ये हमारा सोच है। हाँ।
अच्छा, बताइए कि इन चार साढ़े चार सालों में करीब करीब आपने कितने लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ दिलवाया, पेंशन कितने लोगों को दिलवाए और राशन कार्ड कितने लोगों को बनवाए?
जी, अपना वार्ड में तो राशन कार्ड करीब करीब जो लाभुक बनने लायक हैं उनको सभी को कर दिए हैं और विधवा पेंशन भी सभी को कर दिए। ऐसा कोई व्यक्ति न नहीं है जो वंचित है। हाँ, हमारे का वार्ड में जोड़ तोड़ से काम चल रहा है और आपका वोटर कार्ड को आधार कार्ड को जोड़ने के लिए वो भी काम चल रहा है जोर तोड़ से। हम तो कहेंगे कि मेरा वार्ड ऐसा है वार्ड है कि कोई भी काम बाकी नहीं है और अभी चलते रहता है।
अच्छा, ये बताइए, काम है तो चलता ही रहेगा, क्योंकि आपको जनता ने प्रतिनिधि आपको एक दायित्व दिया है इस वार्ड के डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए, तो आपको काम करना ही है। तो ये बताइए कि अगर चार चार साढ़े चार साल का वक्त है तो इसमें सबसे अब महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक काम कौन सा हुआ है जो ना जो आपके नाम को लोग युगों युगों तक याद करें? कोई ऐसा काम आपको लगा हो कि ये जो मैंने काम किया है पूर्व में नहीं हुआ था और मैंने वो किया, कोई ऐसा काम?
जी, ऐसा कार्य हमने किया जो जितने विधवाएँ हैं और वृद्धा हैं, ये सारा काम हमने पूरा किया ताकि सभी लोग याद करेंगे।
मतलब सबसे महत्वपूर्ण
और किसी को बारह बजे रात तक फ़ोन आता है तो हमने उस काम को उपलब्ध करते हैं, माने तुरंत पहुंचते हैं।
मतलब
ऐसा किसी का कोई काम नहीं है, जैसे किसी को झगड़ा हो गया, कहीं जाना है, कोई बीमार है, कोई भी कार्य है, तो हमने ये नहीं बोला कि तुम जाओ तुम करो, खुद अपने से खर्च से जाके सारा काम किए हमने। अपने भाई को नहीं बोलते हुए हम लोग को बोलता है पार्षद को जो आइए थोड़ा हमारे यहाँ ये ये काम है तो हमने तुरंत कर।
मतलब यह है कि अपने परिवार को लोग नहीं बोलते हैं और आपको यानी आपको एक मतलब इस वार्ड के जितने भी घर हैं तो सभी लोग आपको गार्जियन मानते हैं। और गार्जियन का मतलब ये होता है कि अगर आपके वार्ड में किसी भी घर में किसी तरह कोई समस्या होता है तो अवगत कराते हैं आपको कि हमारे यहाँ इस इस तरह की समस्या है, इसको, इसका समाधान हो। तो ये बताइए कि इस वार्ड की सबसे बड़ी अभी समस्या क्या है?
अभी समस्या ये, हाँ मूल समस्या तो ये है कि हम लोग के समय में रोड जो बना है वो आपका इसका जिंदल का और सपू जी का, ये सारा रोड को खोद के रख दिए हैं। एक ही रोड पे आधा बना और आधा छोड़ दिए। कहने से कहते हैं कि नहीं बनेगा बनेगा मैडम बनेगा बनेगा। कितना एक्सीडेंट हो गया यहाँ से मेन रोड में जाने के लिए, कितना गड्ढा हो गया, बहुत से परेशान है पब्लिक। ये सारा काम तो हमने अब जो मेरा हक में था हम किए, लेकिन वो लोग का हक का जो काम है वो लोग पूरा नहीं किया, इससे हम लोग बहुत लाचार हैं। हाँ ये लोग ठीक से
तो वो भी तो डेवलपमेंट तो वो भी तो डेवलपमेंट ही काम हो रहा है ना, पानी के लिए जो काम किया जा रहा है जिंदल के।
लाइन बाय लाइन नहीं हो रहा, अधूरा हो रहा, छोड़ के हो रहा, और रोड भी तुरंत काम होने के बाद कर देना चाहिए, सो चीज़ नहीं हो रहा। हम लोग कह कह के परेशान हो गए, लेकिन एक्सीडेंट होने के लिए वो लोग सारा बहुत जगह गड्ढा छोड़ दिया, पक्का नहीं किया, कहीं माटी रख दिया, बहुत दिक्कत है। हाँ और बाकी हमारे वार्ड में काम के लिए कोई दिक्कत नहीं है। यदि वो लोग तुरंत पर्व से पहले कर देते हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं करते हैं तो बहुत सारा दिक्कत होगा। जी।
अच्छा बताइए कि आपके कार्यकाल में सबसे महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक काम भी हुआ, आपने बेहतर काम किया, खासकर अगर बात कहें तो विधवा पेंशन को लेकर के जो आपने काम किया, राशन कार्ड बना, तो आगे की क्या रणनीति है कि अगर जनता का प्यार स्नेह लगातार मिल जाता है तो मॉडर्न ऐतिहासिक आदर्श के साथ साथ स्मार्ट वार्ड के रूप में कैसे डेवलप करें, क्या आपका रोड मैप होगा, क्या सोचे?
हमने तो सोचे हैं और काम इसी तरह माने कहीं सब एकदम क्लीन हो जाए रोड, ताकि कोई शिकायत ना करे।
मतलब क्लीन वार्ड और ग्रीन वार्ड के रूप में डेवलप करें।
जी, और मेरा काम बने रहे, पब्लिक में हम अपना परिवार बने रहे, पब्लिक हमको जैसे परिवार समझता है उस तरह का वो लोग हरदम बने रहे, किसी को कोई घटना ना हो, किसी को कोई तकलीफ ना हो। हमारे रहते हुए हम ये सोच रहे हैं कि किसी को तकलीफ ना हो, यादगार रहे कि ऐसा पार्षद बना जो हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं हुआ। जी।
अच्छा, ये बताइए कि आपने कोरोना काल में बहुत सारे लोगों को मदद किया, आप किए, आपके परिवार के लोग भी हाँ। हर तन मन धन से लगे रहे। आ, वार्ड के आ, मतलब कोरोना जो पीड़ित हैं उनको मदद करने के लिए, खाने पीने के लिए सबने आप लोगों को मदद किया। लेकिन राज्य सरकार ने होल्डिंग टैक्स बढ़ा दिया, क्या सही है?
जी, सही नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत किस्म का आदमी है। कितने तो गरीब है कि खाने का भी नहीं है, और कुछ पैसे वाले हैं वो तो दे सकते हैं, लेकिन भाड़े में रहने वाले गरीब लोग जिसको काम का कोई ठीक नहीं है, काम नहीं मिलता है, छटनी में बैठा देता है, परमानेंट नहीं करता है, ये सारा चीज़ है, तो कहाँ से होल्डिंग टैक्स देंगे? और नगर निगम से तो देख रहे हैं कि बराबर बोलेंगे तो शिकायत होगा कि गाड़ी भी नहीं मिलता सफाई करने के लिए, होल्डिंग टैक्स बढ़ते जा रहा है, तो पब्लिक तो तरह ही मामा कहीं से दे नहीं पाएगा, तो उसके लिए तो दिक हाँ, सरकार को भी विचार करना चाहिए इसमें।
तो सरकार भी इस पर विचार करना।
और पानी का समस्या थोड़ा है, पानी को बराबर मांगना पड़ता है, मिलता है नगर निगम से। ये सारी पानी अभी तक आया नहीं हम लोगों का, गड्ढा खोल के छोड़ दिया, तो पानी मिलना चाहिए पब्लिक को हर समय।
ये बताइए कि भारत का जब संविधान एक है, जनता के प्रतिनिधि आप भी हैं और जनता के प्रतिनिधि एमपी एमएलए भी है, तो उन लोग को हर तरह का सुविधा दिया जाता है, चाहे वो आ, पेंशन की सुविधा है, स्वास्थ्य हो, ठीक है, ट्रेवल्स का मामला हो, मोबाइल खर्च है, तेल का खर्च है, लेकिन आप लोग को केवल मानदेय मिलता है, वो भी संतोषजनक, और कुछ महीनों से, साल भी नहीं कहेंगे, कुछ महीनों से तेल के लिए कुछ पैसा आपको मिल जाए, मिल रहा है। तो क्या मांग करते हैं जब जनता के प्रतिनिधि आप भी हैं, जनता के प्रतिनिधि भी हैं, तो फिर जब भारत का संविधान एक है, फिर भेदभाव क्यों? क्या मांग करते हैं राज्य सरकार, केंद्र सरकार?
सरकार से मांग यही करते हैं कि पार्षदों को बहुत मेहनत होता है, तो सुविधा मिलना चाहिए और हम लोग को भी पेंशन मिलना चाहिए, और सरकार सुविधा हम लोग को बराबर दे, क्योंकि वो लोग को मिलता हम लोग को क्यों नहीं मिलता है, ये तो सरकार ही बताएगी। लेकिन चाह तो सभी को है, सारा पार्षद को भी है, लेकिन हम लोग बात करके भी कुछ नहीं कर सकते हैं, और उन लोग का मनमौजी है।
अच्छा, ये बताइए कि आप लोग का कार्यकाल 2023 में समाप्त होगा, मार्च अप्रैल में, लेकिन निर्वाचन आयोग सोच रही है, विचार कर रही है कि आप लोग का चुनाव नवंबर या दिसंबर में चुनाव करा ले, तो क्या चुनाव के लिए तैयार हैं या समय पर चुनाव हो?
जी, हम चुनाव के लिए तैयार हैं, और ये सरकार का कार्य है, सरकार ये इसमें सोचेगी कि क्या करना है, लेकिन हमें कुछ कमी नहीं है, इसलिए हम तैयार हैं। जी।
अच्छा, अंतिम सवाल आपसे है कि आप एक महिला हैं, एक पार्षद हैं, और भारत के जो राष्ट्रपति हैं वो एक महिला है और उनका राजनीतिक करियर का शुरुआत पार्षद से हुआ, कैसा लग रहा है, क्या प्रेरणा लेते हैं आप उनसे, क्या आप भी राष्ट्रपति बनना चाहेंगे?
<laughs> ये तो नहीं, हम तो समाज से भी हैं, पहले से भी महिला संगठन करते हैं और समाज के काम करते रहेंगे। और जब महिला मेरा राष्ट्रपति बनी, हमारे झारखण्ड का महिला राष्ट्रपति बनी।
अच्छा, ये बताइए कि झारखण्ड के जो अभी वर्तमान सरकार है, हेमंत सरकार है, इन्होंने 1932 खतियान को लेकर के अभी कैबिनेट में पारित कर दिया गया है। क्या ये सही है या सरकार को इस पर विचार करना चाहिए?
सरकार को विचार करना चाहिए, ये सही नहीं है। तो मूल इतना वासी बसे हुए हैं, हर जगह का है यहाँ पर, तो उन लोगों को खतियान नहीं रहने से क्या भगा दिया जाएगा? इसलिए सोचना चाहिए जो जो जहाँ बस गए, घर बना लिए, आशियाना बना लिए, तो इस तरह का नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। हाँ, तो उन्होंने तो केवल अपने झारखंडी भाई लोगों के लिए ही सोचे और हमारे बिहारी बिहारी लोगों के लिए नहीं सोचे। और यहाँ सभी लोग को सोचना चाहिए कि आदमी इस तरह का आएगा तो कैसे होगा, तो ये तो गलत।
क्योंकि बिहार का बिहार से झारखण्ड तो 2000 2000 में अलग हुआ, ठीक है, लेकिन उसके पहले तो बिहार ही था, तो सरकार को तो इस पर विचार करना ही पड़ेगा।
हाँ, इस पर तो सरकार को विचार विचार करना पड़ेगा, क्योंकि ए, हम लोग जब यहाँ पर बसे थे तो बिहार से ही बसे थे, अब बिहार का ही रहे, लेकिन अब झारखण्ड में बसे हैं तो झारखण्ड बन रहा है, लेकिन तो वहाँ बत्तीस का खतियान कहाँ से लाएगा कोई? इसीलिए ऐसा न सोच नहीं करना चाहिए। और ये लोग अपना अपना नाम के लिए करते हैं, नहीं तो हम हमने कहीं गया देखा, बहुत चीज़ देखा, तो झारखंडी भाई बदले कहाँ हैं? केवल नेता लोग को छोड़ करके कोई अमीर नहीं हुए, गरीब गरीबे रह गए, किसी को राशन कार्ड दूसरे जगह नहीं बना, किसी को कोई सुविधा नहीं मिला, बस बजा बजाने से और इसे नियम लागू करने से तो नहीं होता है ना। झारखंडी भाई को लिए सुविधा खोजना चाहिए ये कैसे होगा। तो हमने कहीं गया तो देखा कि लोग बोला कि झारखण्ड राज्य अलग होने से जितना मूलवासी हैं उनको क्या फ़ायदा मिला? उनको तो कुछ फ़ायदा मिला नहीं। झारखण्ड को झारखंडियों ने लूट लिया, झारखण्ड को झारखंडियों ने लूट लिया। ए, नेता बन के, बड़ा आदमी बन के, सभी से लेकर के बनते हैं, किसी को ए, अपने मन से स्वार्थ स्वार्थ से ही कुछ काम करते हैं, कुछ पैसे देते हैं, अपना काम करा लेते हैं, लेकिन कहाँ किसी को कुछ सुविधा मिला। हमने तो लॉकडाउन में दूसरे दूसरे आदमी लोग से मांग मांग करके काम किया, ये जे गरीब को हम किसी तरह पेट पाले, सुविधा दें, क्योंकि अमीर के पास तो बहुत कुछ है और हम लोग तो उतना लायक नहीं है। तो हमारा काम था कि हम गरीब से अमीर से ले करके गरीब को बांटे। तो हमने बहुत जगह हाथ पसारा, बहुत जगह मांगा और गरीब लोगों को दिया, जितना औकात नहीं था उससे ज़्यादा किया हमने।
लॉकडाउन में तो बहुत सारा काम हुआ ना। तो ये झारखण्ड का कहेंगे कि आपने सही बोला कि ये बत्तीस का खतियान मांग करके कि अच्छा हुआ नहीं। ये हाँ ये कुछ लोगों को मन बढ़ा रहे हैं ये लोग, ताकि ये लोग किसी तरह यहाँ पर उत्पाद करें और लेकर के खाएं बस। लेकिन सही में गरीबों को हर जगह, चाहे पार्षद के थ्रू कुछ भी दिया जाए तो पार्षद लोग अच्छा से उन लोगों को सेवा करेगा। जी।
तो आपने सुना है कि जिस तरह से वार्ड पार्षद हैं वार्ड नंबर बत्तीस के Malti Devi ने क्या कुछ कहा कि झारखण्ड के लोगों को झारखंडियों ने ही लूटा। ये केवल जो आपने आ, जो हम कह सकते हैं कि पूरे Interview में सबसे महत्वपूर्ण और सबसे दमदार अगर कहा जाए तो ये रहा कि इनके द्वारा जो डेवलपमेंट किया गया, ऐतिहासिक काम किया गया, जो वार्ड की समस्याएं हैं, बेहतर से बेहतर काम किए हैं और आगे की क्या रणनीति है, तमाम बिंदुओं पे इन्होंने अपना पक्ष बेबाक रूप से रखने का काम किया है। इसके साथ साथ इन्होंने होल्डिंग टैक्स, मानदेय को लेकर, पेंशन को लेकर, चुनाव को लेकर और उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर क्या कुछ कहा, अपने बेबाक रूप से जवाब देने का इन्होंने काम किया है। तो अब चलते हैं दूसरे पार्षद के पास, उनसे जानते हैं कि उनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम किया गया है और आगे की क्या रणनीति है, तमाम बिंदुओं पर उनसे भी बातचीत होगी। आपने Web Samachar समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया।